मादो बैशना मादो नहीं realise मैच को दो सब्हुत बच्छे बहुत दिहान से पना सले पर नहीं आप लोग का oral में आ रहा है learn counting 1 to 20 जो हम लोग अपना part 22 में याद कर चुके हैं learn number name 7 और 8 आज part 23 में हम लोग यही याद करेंगे written में write counting 13 to 15 13 और 14 में आप लोग को previous वीडियो part 22 में बनाना सिखा चुके हूँ आज मैं आप लोग को part 23 में 15 बनाना सिखाऊंगे और 1 to 15 counting लिखाना सिखाऊंगे तो चलिए पहले हम लोग oral work अपना complete कर लेते हैं सबी बच्चे मेरे साथ अपनी copy open करें यह है आप लोग की maths की copy इसको open कर लीजे देखिए part 22 से हम लोग का start हुआ था annual course यहां learn counting पहले हम लोग ने याद करी 1 to 20 written work में हमने part 22 में ही हम लोग ने 13 और 14 लिखना सीखा था आज part 23 में हम लोग पहले learn करेंगे learn number name 7 और 8 पहले हम लोग 7 और 8 number names लिखेंगे याद करेंगे उसके बाद हम लोग 15 बनाना सीखेंगे तो देखें सबसे पहले मेरे साथ सबी बच्चे याद कर लें 7 7 की spelling याद कर लेजें S-E-V-E-N 7 S-E-V-E-N 7 S-E-V-E-N 7 S-E-V-E-N 7 अब 8 की spelling याद कर लेते हैं E-I-G-H-T-E-E-I-G-H-T-E-E-I-G-H-T-E-E-I-G-H-T-E-E-I-G-H-T-E-E-I-G-H-T-E-E-I-G-H-T-E-E-E-I-G-H-T-E-E-E-T आप लोग के एक्जाम में 128 कोई भी spelling आपके टीचर सुन जास सकती हैं तो मैं आप लोग को यहां next page पे 128 spelling लिखकर बता देती हूं तो सबी बच्चे अपनी copy में अपने parents से note कर लें और उसको याद कर लें part 23 शो करेंगे यहां पर डालेंगे learn number names 128 तो यहां पर पहले मैं one की spelling लिख देती हूं O-N-E-1 T-W-O-2 T-H-R-E-E-3 F-O-U-R-4 F-I-V-E-5 S-I-X-6 S-E-V-E-N 7 E-I-G-H-T 8 तो यह आप लोग को 128 spelling सभी बच्चों को याद होनी चाहिए कोई भी spelling आपकी teacher आपसे पूछ सकती है तो सभी बच्चे एक बार मेरे साथ यह लोगी spelling पढ़ लें और इसको याद कर लें O-N-E-1 T-W-O-2 T-H-R-E-E-3 F-O-U-R-4 F-I-V-E-5 S-I-X 6 S-E-V-E-N 7 E-I-G-H-T 8 सभी बच्चों को 128 spelling याद करनी है spelling को सभी बच्चे याद कर लेंगे number name सपना 128 याद कर लेंगे exam में आपके कोई भी spelling आपसे मैं पूछ सकती है तो यहाँ आपका learn work complete हुआ अब हम लोग आ जाते हैं written पर written पर मैंने आप लोग को क्या बता है पहले मैं आप लोग को 15 लिखने की practice करा हूँई तो यहाँ पर डाल दीजिए part 23 date show कर दिएगा जिस date में वीडियो जा रही है तो यहाँ हम लोग 15 लिखेंगे 15 two blocks का gap दीजिए उसके बाद लिखिएगा कि one five fifteen one five 15 two blocks का Gap दीजिए एक ब्लॉक में एक नंबर लिखना है और second believe दुदे इक ब्लॉक में मैंने one बनाया सेक्षेंड ब्लॉक में थाइब बनाया तो one five क्या हो चा़ई फिफ्टीन हो 1-5-15 1-5-15 1-5-15 1-5-15 1-5-15 1-5-15 1-5-15 1-5-15 यहाँ आप लोग का 15 कम्प्रीट हो गया है अब यहाँ पर हम लोग लिखेंगे 1-2-15 लिखना है तो यहाँ पर डेट शो कर देंगे जिस डेट में आप लोग के पास वीडियो जा रही है यहाँ डालेंगे पार्ट 23 और लिखना स्टार्ट कर दीजें यहाँ काउंटिंग यहाँ पर पहले मैं हेडिंग डाल देती हूं राइट काउंटिंग वन तू फिफ्टीन तो यहाँ पर लिख लिजे पहले सभी बच्चे तो स्टार्ट कर दीजें इसको लिखना वन टू त्री फूर फाइव शेक्स सेवन यहाँ आप लोग को वन टू फिफ्टीन तक लिखना सभी बच्चों को आना चाहिए एक्जाम में आप लोग को वन टू फिफ्टीन ही काउंटिंग लिखने के लिए आएगी तो सभी बच्चों को प्रैक्टिस करनी है वन टू फिफ्टीन काउंटिंग लिखने की काउंटिंग लिखने के बाद सभी बच्चों को नीचे लिख देना है annual course complete यहाँ आप लोग का annual course रेटन का complete हो जाता है oral भी complete हो गया है अब बुक को कॉपी को close करिए और नमबर आने टॉमी बुक में भी work कर लेते हैं और अपना course कम्रीट कर लेते हैं यह आप लोग की नमबर आने टॉमी बुक last हमने 59 पेज तक किया था लेकिए 59 पेज पर हम लोगों ने 14 लिखा था पार्ट 22 में कॉंप्लीट किया था अब पेज नमबर 60 है 60 को ओपिन करिए यहाँ पर डालिए पार्ट 23 होमवक डालिए 15 आप लोग को ट्रेस करना है तो ट्रेसिंग आप लोग खुद करेंगे होमवक डालिए पार्ट पेज नमबर 61 पर आजाईए यहाँ पर भी शो करिए पार्ट 23 और यहाँ 15 लिखना है तो 15 मैं आप लोग को भी कॉपी में लिखना बता चुकी हूँ 1515 तो यह आप लोग को पहले उपर ट्रेस कर लेना है सभी बच्चे ट्रेस कर लें 1515 अच्छे से ट्रेस करिए एक ब्लॉक में एक ही नमबर लिखेंगे सेकंड ब्लॉक में सेकंड इसका नमबर लिखेंगे तो यहाँ से देखिए रेड डॉट पर पैंसल रखें स्ट्रेट लाइन बनाईए 1 बन जाएगा को फाइप बनाईए नेक्स ब्लॉक में 1515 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 यहां हो गया 15 आप लोग का complete अब नेक्स आजाएए पेज नमबर 62 पर तो पेज नमबर 62 पर भी आप लोग को डालेना है पार्ट 23 यह भी आप लोग को homework में करना है क्योंकि इसमें ट्रेसिंग करनी है तो ट्रेसिंग आप लोग को खुद कर सकते हैं 11, 12, 13, 14, 15 ट्रेसिंग खुद करिएगा पेज नंबर 63 पर आ जाईए पेज नंबर 63 पर डालते हैं पार 23 और यहाँ पर हम लोग काउंटिंग लिखेंगे 11, 12, 13, 14, 15 तो पहले 11 लिख लेती हूं 1, 1, 11 1, 2, 12 1, 3, 13 1, 4, 14 1, 5, 15 1, 1, 11 1, 2, 12 1, 3, 13 1, 4, 14 1, 5, 15 15 तक यहाँ लिखने के बाद यहाँ पर लिखना है हमें Annual Course Complete यह आप लोग का हो गया है Annual Course यहाँ पर Complete आप लोग को जो है 1, 2, 15 Counting लिखना सिखाय जारी है पूरी आप लोग की क्लास में Play Group में और Counting जो है 1, 2, 20 आप लोग को ओरल याद करना है 1, 2, 8 आप लोग को Number Names याद करना है यह आप लोग को सभी अपना Work Complete करना है यहाँ पर Page Number 63 पर आप लोग का Annual Course कम्प्लीट हो चुगा है तो सभी बच्चे Page Number 63 तक अपना Work Complete करने हम लोग ने Page Number कहां से Start किया हम लोग ने Start किया था Page Number 56 है Annual Course अपना Page Number 56 है हम लोग ने Start किया अपना Annual Course Part 22 में हम लोग ने Page Number 56 page 57 page 58 or page 59 हम लोगों ने किया है part 22 में तो सब लोग को complete करना है and we have page number 60 page number 61 page number 62 page number 63 हम लोग ने part 23 में करके और अपना annual course यहां complete कर लिया है तो सब बच्चे अपनी वीडियो को देहान से देखें और अपना वर्क बुक में भी complete करें और copy में भी complete करें जो आप लोग को learn करना है वो learn करें याद कर लें और जो written करना है उसकी written की आप लोग practice कर लें ओके, thank you